हेलो दोस्तों नमस्कार। अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है जहां पर नवरात्रों का आज पहला दिन है और बांग्लादेश से बड़ी खबर आ रही है जहां हिंदुओं को नहीं मनाने दिया जा रहा है दुर्गा पूजा, मां की मूर्तियां भी तोड़ दी गई हैं। दोस्तों बताएंगे कितना बड़ा एहसान फरामोश निकला ये बांग्लादेश। तो वहीं एक तरफ हिंदुओं पर जुल्म ढा रहा है तो दूसरी तरफ उल्टा भारत का खुलकर कर रहा है विरोध, अपने राजदूतों को तुरंत बुला लिया है भारत से वापस। तो वहीं आपको बताएंगे इजराइल हटाना चाहता है लेकिन लेबनान में डटे भारतीय शांति सैनिकों की यूनाइटेड चीफ ने कर दी जमकर तारीफ, कहा मैं शुक्रगुजार हूं। पूरी बात आपको बताएंगे तो वहीं लगे हाथों बताएंगे pakistan में अनाथ लड़कियों के सम्मेलन में जहां उनको पुरस्कार दिया जाना था वहां पर जाकिर नाइक ने उन लड़कियों की बेइज्जती कर दी। दोस्तों ऐसा बयान दे दिया पूरी दुनिया में। जाकिर नाइक की होने लगी थू थू, बताएंगे क्या कहा उस भगौड़े ने, तो वही बताएंगे। चुनाव प्रचार खत्म होने से पहले प्रधानमंत्री मोदी जी का हरियाणा को नया पैगाम, सारी जानकारियां विस्तार से बताएंगे, बस आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा। और खबरों में आगे बढ़ने से पहले निरंतर भारत देश में विकास होते हुए देखना चाहते हो तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद अवश्य कहिएगा। बात करें बड़ी खबर की, जहां हिंदुओं को नहीं मनाने दे रहे दुर्गा पूजा नवरात्र, मां की मूर्तियां भी तोड़ दी। जी हां, बड़ा एहसान फरामोश निकला ये बांग्लादेशी। बता दे जब से बांग्लादेश की कमान मोहम्मद यूनुस ने संभाली है तब से ही वो एहसान फरामोश होता जा रहा है। कभी हिंदुओं को टारगेट करना, कभी बाढ़ के लिए भारत को जिम्मेदार ठहराना और अब दुर्गा पूजा नहीं मनाने देना, ये सब बांग्लादेश की एहसान फरामोशी के उदाहरण है, एग्जाम्पल्स हैं। शारदीय नवरात्र की शुरुआत हो चुकी है, आज पहला दिन है नवरात्र का, मगर बांग्लादेश अभी वहां दुर्गा पूजा मनाने नहीं दे रहा है। यही वजह है कि बांग्लादेश में दुर्गा पूजा को लेकर बवाल मचा हुआ है। हिंदुओं को दुर्गा पूजा नहीं मनाने दिया जा रहा है और कई जगहों पर मां की मूर्तियां तक तोड़ दी गई हैं। देश की मोहम्मद यूनुस सरकार और मुस्लिम संगठनों ने दुर्गा पूजा के लिए हिंदुओं को परमिशन देने से इनकार कर दिया है। उनकी दलील ये है कि सुरक्षा के इंतजाम अच्छे नहीं है और हमले का खतरा बना हुआ है। वहीं जिन्हें परमिशन मिली है उन पूजा कमेटियों को नमाज के दौरान शांति बनाए रखने को कहा गया है, यानी नमाज के दौरान ना तो पूजा हो सकती है और ना ही भजन बज सकता है। ये फरमान ऐसे समय पर आया है जब देश के कई इलाकों से दुर्गा प्रतिमाओं को तोड़े जाने की खबरें आ रही हैं। गुरुवार तड़के किशोरगंज के बत्रीश गोपीनाथ जीउर अखाड़ा में मां दुर्गा की एकदम नई प्रतिमा को तोड़ दी गई। वहीं बांग्लादेश के कोमिला जिले में एक नवनिर्मित दुर्गा प्रतिमा को तोड़ दिया गया और मंदिर के दान पात्र को लूट लिया गया। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं इन नवरात्रों के दिनों में जहां पर हिंदू सब कार्य को छोड़कर मां में लीन हो जाते हैं, दुर्गा पूजा में लीन हो जाते हैं, वहां पर दुर्गा मां का अपमान करना कितना बड़ा आहत किया है हिंदुओं के दिलों को। इन बातों को मद्देनजर रखते हुए दोस्तों जवाब देना आप लोग मत भूलिएगा। तो साथ ही आपको यह भी बता दें कि अब भारत का खुलकर विरोध करता नजर आ रहा है बांग्लादेश, अपने राजदूत को तुरंत बुला दिया वापस। दोस्तों भारत सहित पांच देशों के राजनयिकों को ढाका वापस बुलाने का आदेश जारी किया गया है। इनमें भारत के उच्चायुक्त मुस्तफिजुर रहमान, संयुक्त राष्ट्र में अस्थायी प्रतिनिधि मोहम्मद अब्दुल मोहित, ऑस्ट्रेलिया के उच्चायुक्त एम अल्लामा सिद्दीकी, बेल्जियम में राजदूत महबूब हसन साले और पुर्तगाल में राजदूत रेजिना अहमद शामिल है। दोस्तों राजदूतों को वापस बुलाना दिखाता है कि भारत के साथ वो कैसे बैर की भावना रखते दिखाई दे रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ मोदी से मिलने को भी मरे जा रहे हैं मोहम्मद यूनुस। न्यूयॉर्क में जयशंकर से खूब लगवाई थी अप्रोच, ये चूक नहीं करते तो डेफिनेटली हो जाती उनकी मोदी जी से मुलाकात। दोस्तों पिछले करीब दो महीनों से ये सरकार स्थानीय लोगों के भारत विरोधी सेंटीमेंट को एड्रेस करने के लिए लगातार भारत सरकार के खिलाफ बयानबाजी कर रही है। हालांकि बांग्लादेश को ये अच्छे से पता है कि वो तीन तरफ से भारत से घिरा हुआ है, भारत को नाराज करके वो इस रीजन में फल फूल नहीं सकता। यही वजह है कि वो ऊपर से खुद को सख्त दिखाने के बावजूद बैकडोर से प्रधानमंत्री मोदी को मनाने में लगा हुआ है। पिछले महीने जब PM Modi यूएन में अपनी स्पीच के लिए अमेरिका में थे, तब यूनुस प्रशासन ने उनसे मिलने की सभी जुगत लगाई, लेकिन बात नहीं बनी। ऐसा दावा दोस्तों हम नहीं बल्कि बांग्लादेश के विदेश सलाहकार की तरफ से बताई जा रही है। वहीं आपको बता दें, लेबनान में डटे भारतीय शांति सैनिकों की यूनाइटेड चीफ ने कर दी तारीफ, कहा मैं बहुत शुक्रगुजार हूं। दोस्तों संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने लेबनान में शांति स्थापना अभियान में सेना भेजने वाले भारत और दूसरे देशों की सराहना की है। उन्होंने बुधवार को कहा कि लेबनान में संयुक्त राष्ट्र अंतरिम बल के शांति सैनिक अपनी जगह पर बने हुए हैं। इजराइल ने इन्हें कहीं और ट्रांसफर करने की मांग की है, लेकिन संयुक्त राष्ट्र का ध्वज वहां लहरा रहा है। यूनाइटेड चीफ ने पश्चिम एशिया की स्थिति पर सुरक्षा परिषद की आपातकालीन बैठक में ये बात कही। संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने कहा कि मैं संयुक्त राष्ट्र शांति सेना की मिलिट्री और सिविलियन मेंबर्स तथा सैन्य योगदान देने वाले देशों के प्रति अपनी गहरी कृतज्ञता दोहराता हूं। करीब 900 भारतीय सैनिक संयुक्त राष्ट्र अंतरिम बल के साथ हैं जो इजराइल और लेबनान को अलग करने वाली ब्लू लाइन पर तैनात है। वे लेबनान में घुसाई इजरायली सेना और लेबनानी आतंकी ग्रुप हिजबुल्लाह के बीच तैनात है। ऐसे में आप भी दोस्तों उन भारतीय सेनाओं को ऑल द बेस्ट कहना मत भूलिएगा। वहीं बता दें, इजराइल के वार से करा रहे लेबनान ने अमेरिका से मांगी मदद, नसरुल्लाह की उस ख्वाहिश पर कह दी ये बात। दरअसल हिजबुल्लाह चीफ नसरुल्लाह की मौत के करीब पांच दिन बाद लेबनान के विदेश मंत्री अब्दुल्ला बो हबीब ने अमेरिका से मदद की गुहार लगाई है। उन्होंने कहा कि हमारे पास कोई विकल्प नहीं है, हमें मदद चाहिए। अमेरिका सीज फायर में बड़ी भूमिका निभा सकता है। इस दौरान हबीब ने यह भी बताया कि हसन नसरुल्लाह ने इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के साथ एक 21 दिन की सीज फायर पर सहमति जताई थी, लेकिन उसके बाद हवाई हमले में उनकी हत्या कर दी गई। उन्होंने कहा कि इस अस्थायी सीज फायर की मांग अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन, फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन और अन्य सहयोगियों द्वारा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की बैठक के दौरान मांगी गई थी। दरअसल सीज फायर की मांग उस समय उठी थी जब हिजबुल्लाह ने इजराइल पर पेजर और वॉकी टॉकी के कई विस्फोटों का आरोप लगाया था। जी हाँ, वहीं आपको बता दें, भारत कनाडा विवाद को लेकर बड़ी खबर, सर्रे में निज्जर हत्या मामले में आरोपी चार भारतीयों की सुनवाई पांचवी बार टल गई। जी हाँ, कनाडा के सर्रे में खालिस्तान समर्थक नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के मामले में चार भारतीय नागरिकों की सुनवाई मंगलवार को पांचवीं बार स्थगित कर दी गई। कारण यह है कि उनके खिलाफ आरोपों से संबंधित सामग्री अभी भी उनके वकीलों के साथ साझा की जा रही है। चारों आरोपियों के वकील वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से सरे प्रांतीय न्यायालय की जज जोडी हैरिस के सामने पेश हुए। वहीं अभियोजक लुइस कैनवर्थी व्यक्तिगत रूप से अदालत में उपस्थित थी। अभियोजन पक्ष ने कहा कि उन्हें वकीलों को केस सामग्री उपलब्ध कराने के लिए और समय चाहिए, जिससे एक बार फिर सुनवाई स्थगित कर दी गई। नई सुनवाई 21 नवंबर को होगी। जी हाँ, वहीं आपको बता दें, शर्मनाक है ये जाकिर नाइक का दौरा।
जाकिर नाइक ने कैसे कर दी पाकिस्तानी लड़कियों की बेइज्जती, पाकिस्तानी एक्सपर्ट ने लगा दी शहबाज शरीफ की क्लास। जी हाँ दोस्तों, ऐसी लड़कियों को तो बेटी किसी कीमत पर नहीं कह सकते, ये इस्लाम में हराम है। जी हाँ, जाकिर नाइक ने मंच पर सरेआम कह दिया कुछ ऐसा, चौतरफा होने लगी थू थू। बता दें, विवादित इस्लामी उपदेशक जाकिर नाइक भगौड़ा जाकिर नाइक ने pakistan में भरे मंच पर अनाथ लड़कियों को लेकर कुछ ऐसा कह दिया दोस्तों, जिससे सोशल मीडिया पर उसकी आलोचना हो रही है और हो भी क्यों ना, बात ही उसने ऐसी कही है। इस भगौड़े जाकिर नाइक ने अनाथ बच्चों को मंच पर देखकर भड़क गया और अचानक स्टेज छोड़कर चला गया। इस घटना का ताजा वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। असल में बुधवार यानी 2 अक्टूबर को जाकिर नाइक ने अनाथ लड़कियों की मदद करने वाली संस्था जिसका नाम है pakistan स्वीट होम फाउंडेशन, उसके द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान अचानक मंच छोड़कर विवाद खड़ा कर दिया। जाकिर नाइक को अनाथ लड़कियों को पुरस्कार देने के लिए आमंत्रित किया गया था, लेकिन जब मेजबान ने उन्हें सम्मानित करने के लिए बुलाया तो वो कार्यक्रम स्थल से बाहर चले गए। जाकिर नाइक ने कहा कि आप उन्हें यानी अनाथ लड़कियों को छू नहीं सकते या उन्हें अपनी बेटियां नहीं कह सकते। जाकिर नाइक ने कहा कि अनाथ लड़कियों को गैर मरहम माना जाता है। इस्लामी शब्दावली में अगर आपको बताएं तो गैर मरहम का अर्थ ऐसे व्यक्तियों से है जो निकट संबंधी नहीं है और इसीलिए विवाह के योग्य हैं। पाकिस्तानी अखबार द ट्रिब्यून रिपोर्ट के मुताबिक जाकिर नाइक इस्लामाबाद, कराची और लाहौर सहित प्रमुख पाकिस्तानी शहरों में सार्वजनिक भाषण देने वाला है। दोस्तों, उसका तर्क यह है कि ये छोटी लड़कियां विवाह के योग्य उम्र की हैं, इसीलिए मुस्लिम पुरुषों को उनसे संबंध नहीं रखना चाहिए। उन्होंने छह साल की लड़की से शादी की है, इसीलिए ये छोटी लड़कियां विवाह योग्य उम्र की हैं। अब ऐसे में दोस्तों आप अंदाजा लगा सकते हैं ये इक्कीसवीं सदी है और इस सदी में भी ये ऐसी बातें करता नजर आ रहा है कि इन अनाथ लड़कियां जिनके माँ बाप नहीं है दोस्तों, जिनका कोई देख रेख करने वाला नहीं है, और ये संस्था इन जैसी लड़कियों का ख्याल रखता है, और ऐसे में इस प्रकार का बयान देना वाकई में इस भगौड़े जाकिर नाइक की बड़ी ही बचकानी हरकत नजर आ रही है। आपको बता दें दोस्तों, आखिर जाकिर नाइक के इस बयान पर pakistan के कुछ एक्सपर्ट भड़कते नजर आए हैं, जिनमें से कमर चीमा ने अपने यूट्यूब पर वीडियो शेयर करते हुए कहा कि मैं pakistan की सरकार से जानना चाहता हूं कि जाकिर नाइक को किस हैसियत से बुलाया गया है, pakistan के नेता उनसे मिलना क्यों चाह रहे हैं, फिर जाकिर को बच्चों के बीच क्यों लेकर जाया गया। जाकिर कोई साइंटिस्ट तो है नहीं जो वो छात्रों के बीच जाकर बोलेंगे या उनकी स्पेस टेक्नोलॉजी में कोई महारत है जिससे हमारे बच्चों का फायदा होगा। जब ऐसा नहीं है तो उनको बच्चों के बीच लेकर जाया ही क्यों गया। चीमा ने आगे कहा कि जाकिर कोई मक्का या मदीना की मस्जिद के इमाम तो नहीं है कि आम लोगों के मन में उनके लिए एहतराम हो। वो भारत के रहने वाले हैं और अब मलेशिया में रहते हैं, उनसे पाकिस्तानियों को क्या मतलब है। हमारी सरकार के लोग क्यों उनको ऐसे लेकर घूम रहे हैं, क्यों उनको महत्व दे रहे हैं जैसे वो किसी मुल्क के सदर हों और उनके साथ pakistan की सरकार को कुछ बड़े समझौते करने हो। दोस्तों बिल्कुल सही तरीके से जाकिर नाइक को घेरा इस पाकिस्तानी ने, इस पर आपकी राय तो बनती है दोस्तों जाकिर नाइक भगौड़े को लेकर। तो वहीं आपको बता दें, जिस चीज पर अमेरिका को था सबसे ज्यादा घमंड उसी में भारत ने पछाड़ा।
दुनिया में तीसरे पायदान पर पहुंचे हम। दोस्तों, बात अगर तकनीक की हो तो दुनिया में सबसे आगे अमेरिका का नाम आता है, लेकिन इस बार कुछ ऐसा हुआ है कि भारत ने इस महारथी को भी पटकनी दे दी है। जी हां, ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेटेजिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट की ओर से हाल ही में जारी क्रिटिकल टेक्नोलॉजी ट्रैकर रिपोर्ट में बताया गया है कि Bharat global research power house बनकर उभरा है और इस मामले में वो दुनिया के टॉप फाइव देशों में शामिल हो गया है। बड़ी बात यह है कि भारत की रैंकिंग अब तीसरे पायदान पर आ गई है। ये रिपोर्ट्स बताती है कि साल 2023 में चौसठ क्रिटिकल तकनीकी क्षेत्रों में से 45 में भारत दुनिया के टॉप पांच देशों में शामिल रहा। एक साल पहले तक ये आंकड़ा सैंतीस रहा था। इतना ही नहीं, भारत ने सात तकनीकी क्षेत्रों में तो दूसरा स्थान हासिल किया, जिसमें दो सेक्टर में तो उसने अमेरिका तक को पीछे छोड़ दिया है। इसमें बायोलॉजिकल मैन्युफैक्चरिंग और डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर जैसी फील्ड शामिल है। जी हाँ, हालिया समय की सबसे आधुनिक तकनीक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में तो भारत ने अलग ही बवाल काट रखा है। इस फील्ड में भारत दुनिया के तमाम दिग्गज देशों को पीछे छोड़ते हुए तीसरे पायदान पर आ गया है और सिर्फ चीन व अमेरिका ही उससे आगे है। Advanced data analysis, AI algorithm, hardware accelerator, machine learning, advanced integrated circuit design और फैब्रिकेशन, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग और एडवर्सियल एआई जैसी फील्ड में भारत ने झंडा गाड़ दिया है। दोस्तों, ऐसे में मेरा भारत महान कहना मत भूलिएगा कमेंट में। तो वहीं आपको बता दें, क्या एशिया में नाटो की होगी एंट्री? अमेरिका के बाद भारत ने साफ कर दिया अपना रुख, क्या अकेला पड़ गया है जापान? बता दें, जापान के नए प्रधानमंत्री शिगेरू इशिबा ने एशिया में नाटो जैसा एक सैन्य गुट बनाने की मांग की थी। इस गुट की चर्चा के बाद माना जा रहा था कि चीन को घेरने की शुरुआत होगी, लेकिन अब इसको लेकर भारत ने अपना रुख साफ कर दिया है। भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर जी ने मंगलवार को कहा कि जापानी प्रधानमंत्री की ओर से एशियाई नाटो के दृष्टिकोण से भारत सहमत नहीं है। Carnegie Endowment for International Peace में एक कार्यक्रम में बोलते हुए उन्होंने कहा कि जापान के विपरीत भारत कभी भी किसी अन्य देश का संधि सहयोगी नहीं रहा है। जापानी प्रधानमंत्री के बयान के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि हमारे दिमाग में उस तरह की रणनीतिक योजना नहीं है। डॉक्टर जयशंकर जी का ये बयान तब और भी महत्वपूर्ण हो जाता है जब जापान और भारत क्वाड का हिस्सा है। उन्होंने आगे कहा कि हमारा एक अलग इतिहास और चीजों को देखने का अलग नजरिया है। डॉक्टर जयशंकर जी ने पिछले सप्ताह न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा में भाषण दिया था। वहीं बता दें, अमेरिकी आयोग ने भारत की जमकर कर दी आलोचना, पूरी रिपोर्ट जारी कर दी, घर तोड़े लिंचिंग की जैसा दिया बयान। दोस्तों, अमेरिका में धार्मिक स्वतंत्रता के मुद्दे को लेकर भारत पर एक रिपोर्ट तैयार की गई है, जिसमें भारत की सरकार पर कई गंभीर आरोप लगाए गए हैं। कहा गया है कि यहाँ अल्पसंख्यकों पर भेदभाव वाले कानून थोपे जाते हैं। रिपोर्ट में आरोप लगाया गया है कि इन कानूनों के जरिए भारतीय सरकार अल्पसंख्यक समुदायों का दमन कर रही है और उन पर कई तरह के प्रतिबंध लगा रही है। ये रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता मुद्दों पर अमेरिकी आयोग यानी यूएससीआईआरएफ ने तैयार की है। रिपोर्ट में नागरिकता संशोधन अधिनियम बोले तो सीएए, समान नागरिक संहिता बोले तो यूसीसी।
राज्यों में धर्मांतरण का विरोध और गोहत्या विरोधी कानून का जिक्र किया गया है। साथ ही कहा गया है कि इन कानूनों का मकसद भारत में अल्पसंख्यकों को टारगेट करना और उन्हें मताधिकार से वंचित रखना है। रिपोर्ट में आगे लिखा है कि भारत में धार्मिक स्वतंत्रता की स्थिति 2024 में लगातार बदतर होती जा रही है। खासकर देश में राष्ट्रीय चुनाव होने से पहले और तुरंत बाद के महीनों में लोगों को मारा गया, पीटा गया और लिंचिंग की गई और भी बहुत से बेबुनियाद आरोप लगाए गए हैं भारत पर। दोस्तों वहीं बता दें, फ्रांस की सफरन भारत में लगाएगी इलेक्ट्रॉनिक यूनिट, डिफेंस सेक्टर को मिलेगी बूस्ट। बता दें, फ्रांसीसी रक्षा समूह सफरान ग्रुप भारत में अपनी पहली इलेक्ट्रॉनिक यूनिट स्थापित करने के लिए उत्सुक है। भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval से फ्रांस में हुई मीटिंग में ग्रुप ने यह इच्छा जताई है कि वो फ्रांस के बाहर अपनी पहली यूनिट भारत में लगाने के लिए उत्सुक हैं। मामले के जानकारी लोगों ने बताया कि ये बातचीत इस बात को दर्शाती है कि दोनों देशों के बीच रणनीतिक संबंध किस हद तक मजबूत हैं। जी हाँ, वही बता दें, सैनिक के वायरल बयान ने बता दी सच्चाई, मोदी सरकार के रहते कितना ताकतवर हुआ अपना भारत। जी हाँ, मिडल ईस्ट में इस वक्त भयंकर बमबारी चल रही है, चारों ओर से शत्रु देशों से घिरा इजराइल जिस तरह अपना युद्ध कौशल दिखा रहा है और अनेक ताकतवर देशों को अपने अस्तित्व का एहसास करा रहा है, वो अपने आप में एक प्रेरणा है। एक संप्रभु राष्ट्र की शक्ति क्या होती है, इसे इजराइल ने संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस के इजराइल प्रवेश पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा करके दिखा दी है। उसका कहना रहा है कि ईरान द्वारा मिसाइल अटैक की यूनाइटेड नेशन प्रमुख ने कोई निंदा नहीं की। इससे ये समझ आ रहा है कि वे आतंकवाद को समर्थन दे रहे हैं, इसीलिए उनके देश में एंटोनियो गुटेरेस प्रवेश नहीं कर सकते। कितनी बड़ी हिम्मत चाहिए ये निर्णय लेने के लिए, लेकिन इजराइल ये निर्णय लेने में सेकंड भी नहीं लगाया। ये निर्णय न सिर्फ लेता है बल्कि पूरी दुनिया को इससे अवगत भी करा देता है और उसका व्यापक असर ये होता है कि स्वयं यूनाइटेड नेशन को इस संबंध में सफाई देनी पड़ती है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद महासचिव गुटेरेस इजराइल पर हुए ईरान के मिसाइल हमले की निंदा करते सामने आए। अब मिडल ईस्ट में जो भी चल रहा है उसकी तुलना आप दक्षिण एशिया के साथ करें और देखें कि तमाम विरोधी देशों से घिरे भारत की स्थिति इन सब के बीच कैसी है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें भारतीय सैनिक कुछ बोलते नजर आ रहे हैं। वो तुलनात्मक रूप से मोदी सरकार के वक्त और इससे पूर्व के भारत पर अपने विचार व्यक्त कर रहा है। यहाँ से स्पष्ट कर देना चाह रहा है कि भारत मोदी सरकार में बहुत ताकतवर हुआ है। जो लोग इस सरकार की आलोचना ये कह रहे हैं कि सरकार ने कुछ नहीं किया, उन्हें हकीकत को स्वीकार कर लेना चाहिए कि हर क्षेत्र में बड़ा कार्य किया गया है और भारत देश को मोदी सरकार ने आगे लेकर गई है। जी हाँ दोस्तों, वही बता दें, चुनाव प्रचार खत्म होने से पहले प्रधानमंत्री मोदी जी का हरियाणा के नाम पैगाम। हरियाणा विधानसभा चुनाव 2024 के लिए चुनाव प्रचार गुरुवार 3 अक्टूबर को थम गया। सभी राजनीतिक दलों ने आखिरी दिन अपनी पूरी ताकत झोंक दी। अब 5 अक्टूबर को जनता अपने वोट से फैसला करेगी और 8 अक्टूबर को परिणाम सामने आएंगे। ऐसे में चुनाव प्रचार खत्म होने से पहले प्रधानमंत्री मोदी ने भी हरियाणा के नाम संदेश जारी कर दिया। PM Modi ने अपने संदेश में कहा है कि अब से कुछ देर में हरियाणा विधानसभा चुनाव का प्रचार अभियान समाप्त हो जाएगा। बीते कुछ दिनों में मैंने पूरे राज्य की यात्रा की है। मैंने लोगों का जो उत्साह देखा है उसको देखकर मुझे यह पक्का विश्वास है कि हरियाणा के लोग भाजपा को फिर अपना आशीर्वाद देने वाले हैं। हरियाणा के देशभक्त लोग कांग्रेस की विभाजनकारी और नकारात्मक राजनीति को कभी स्वीकार नहीं करेंगे। मोदी जी ने अपने संदेश में कहा कि हरियाणा की जनता जनार्दन जानती है कि कांग्रेस का मतलब भ्रष्टाचार, जातिवाद, सांप्रदायिकता, और भाई भतीजावाद की गारंटी है, बापू बेटे की राजनीति का मूल उद्देश्य सिर्फ स्वार्थ है। कांग्रेस यानी दलाल और दामाद का सिंडिकेट। लोग आज हिमाचल से कर्नाटक तक कांग्रेस सरकारों की विफलता भी देख रही है। कांग्रेस की नीतियां लोगों को तबाह करती हैं, इसलिए हरियाणा के लोग कांग्रेस को बिल्कुल नहीं चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, वैसे आपको क्या लगता है क्या होने वाला है इस बार हरियाणा में? बहरहाल इसी बीच ये थी अभी की सारी बड़ी खबरें। आपको खबर कैसी लगी बताना मत भूलिएगा और लगे हाथों इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद अवश्य कह दीजिएगा। मिलता अगली खबर में, बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो को जाते जाते शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर यानी एक्स पर। मिलता अगली खबर में, बहुत बहुत धन्यवाद।